छुट्टी में घर गए आदमी को अगर कंपनी वापस नहीं बुला रही है तो कतर आने के लिए कोई उपाय है? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. मान लीजिए कि आप में से कोई आदमी छुट्टी में घर जाता है और उसको कंपनी वापस नहीं बुलाती है तो अब वो बंदा वापस कैसे कतर जा सकता है, चाहे वो सेम कंपनी में जाए या ये कि दूसरी कंपनी में जाए। इसका जवाब मैं अपने एक्सपीरियंस से देने की कोशिश करूंगा। अगर जवाब आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके आगे भी शेयर करें, क्योंकि ये एक कॉमन मैटर है और बहुत सारे लोगों के साथ में ऐसा होता है। मैंने भी अपनी आंखों से देखा है। जब मैं फर्स्ट टाइम 2009 में कतर में टाइपिंग सेंटर में काम करने के लिए गया था, अलखोर में मनोज कारवाश के सामने में, अभी वो टाइपिंग सेंटर वहां पर नहीं है। तो उस वक्त मुझसे पहले जो बंदा काम कर रहा था उसके छुट्टी में घर जाने का टाइम हो गया था। तो मेरे पहुंचने के 15 दिन के बाद वो आदमी घर चला गया। मेरे मुदीर ने मुझको बताया कि उसको फ़ोन करके बोलो उसको वापस नहीं आने के लिए। इसकी वजह यह थी कि वो बंदा 1500 रियाल में काम कर रहा था, लेकिन सेम उसी काम के लिए जो मेरी सैलरी थी वो 1000 रियाल थी मंथली। यहाँ पर मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि इस मैटर में मेरी कोई भी गलती नहीं थी। वैसे भी नेपालियों की सैलरी कम होती है इंडियन के मुकाबले में, लेकिन हर जगह ऐसा ही हो ये ज़रूरी नहीं है। तो मुदीर के मना करने के बावजूद भी वो बंदा वापस कतर आ गया। मुदीर ने कुछ नाराज़गी जाहिर करके उसको काम पर रख लिया, लेकिन उसको बाद में फिर कैंसिल वापस जाना पड़ा। ये अलग मैटर है, इसको आपको जानना ज़रूरी नहीं है। तो दोस्तों ऐसा भी होता है कतर में। तो आप में से जिस भाई ने भी ये सवाल किया है, मैं उससे कहना चाहूँगा कि आप कंपनी या जो है मुदीर के परमिशन के बिना आप कतर मत जाएँ, क्योंकि आपको कंपनी के पास में काम करना पड़ेगा। अगर आप बिना परमिशन के कतर जाते हैं अपनी कंपनी के पास में, अगर आपकी कंपनी काम नहीं देगी तो आप परेशान हो जाएंगे, आप प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। तो यहाँ पर आपको करना यह है कि आप कतर जाने से पहले मुदीर से रिक्वेस्ट करें, कंपनी वाले से रिक्वेस्ट करें कि आपको कंपनी के अंदर में काम दिया जाए, या ये कि अगर कंपनी के अंदर में काम नहीं है तो आपको किसी दूसरी जगह चेंज दिया जाए। अगर मुदीर नहीं मानता है तो आप थोड़ा मोड़ा पैसा दे करके भी मुदीर को राज़ी कर सकते हैं। बहुत सारी जगहों पर ऐसा भी होता है कि कंपनी वाले चेंज के बदले आपसे पैसा वसूल करते हैं। हालांकि ये कतरी रूल के बिल्कुल खिलाफ है। qatar लेबर लॉ इजाज़त नहीं देता है कि वर्कर से किसी भी तरह का कोई पैसा डिमांड किया जाए। अगर कंपनी वाले आपको काम देने के लिए भी तैयार नहीं है और चेंज देने के लिए भी तैयार नहीं है, तो तीसरा ऑप्शन ये है कि आप कंपनी वाले से रिक्वेस्ट करें कि आपका इकामा कैंसिल कर दे। आपका इकामा या आईडी कैंसिल होने के बाद में आप किसी दूसरी कंपनी में वीज़ा के लिए ट्राई कर सकते हैं। वीज़ा इशू होने के बाद में आप उस कंपनी में जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि वो ये कि अगर आपका इकामा या आईडी वैलिड रहेगा, एक्सपायर नहीं रहेगा, तो आईडी के वैलिड होते हुए ये कैंसिल नहीं होगा, एक्सपायर होने के बाद में ही ये कैंसिल होगा नॉर्मल तरीके से। तो जब तक आपका आईडी एक्सपायर नहीं होता है तब तक आपको वेट करना पड़ेगा। कतर से बाहर रहते हुए वैलिड आईडी कैंसिल नहीं होता है, ये चीज़ आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि आईडी को कैंसिल करने के लिए 60 रियाल चार्ज लगता है। अगर आपका मुदीर कुछ कंजड़ किस्म का होगा, कंजूस किस्म का होगा, तो हो सकता है कि वो 60 रियाल खर्चा करने के लिए तैयार नहीं होगा। तो इस सूरत में 60 रियाल आपको अरेंज करना होगा।
बल्कि मैं यहाँ पर यह कहना चाहूँगा कि साठ रियाल की जगह में आप सौ रियाल का अरेंज करके मुदीर को दे दें। अगर आपका आईडी कैंसिल हो जाता है तो सौ रियाल आपके लिए भारी बात नहीं है। कतरी रूल के हिसाब से ये पैसा भी कंपनी वाले को देना चाहिए। और मैं यहाँ पर कंपनी वालों की जानकारी के लिए भी बता दूँ, वो ये कि अगर किसी आदमी का इकामा वैसे ही पेंडिंग में रहता है, मतलब कि कैंसिल नहीं होता, एक्सपायर ऐसे पड़ा रहता है, तो कंपनी के ब्लॉक में जाने का चांस रहता है। और सबसे आखिरी बात यह कि अगर कंपनी वाले किसी भी तरीके से आपका इकामा कैंसिल करने के लिए तैयार नहीं होते हैं तो आपको मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। आप वीज़ा के लिए ट्राई करते रहें, हो सकता है कि आपका वीज़ा इशू हो जाए। वीज़ा इशू होने के बाद फिर आप कतर जा सकते हैं। कुछ लोगों का मैंने देखा है कि इकामा एक्सपायर होने के बाद उसकी कंपनी ने इकामा कैंसिल नहीं किया, लेकिन उसके बावजूद भी उसका वीज़ा निकल जाता है। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ ज़रूर पसंद आई होगी। कतर के बारे में रोज़ाना इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखते रहने के लिए अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करें, आगे भी शेयर करें। इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।